एक बार की बात है, गांव में एक पवित्र व्यक्ति रहता था। वह हमेशा स्वर्ग और नरक के बारे में जानने के लिए उत्सुक रहता था। एक दिन पवित्र व्यक्ति भगवान से मिला। जब वह भगवान से मिला तो उसने पूछा, प्रभु, क्या आप मुझे बता सकते हैं कि स्वर्ग और नरक कैसा है? भगवान मुस्कुराए और दूसरे दुनिया में ले गए। वह वो दो दरवाजे के सामने खड़े थे। भगवान ने उसे जाने के लिए कहा और प्रत्येक दरवाजे के अंदर खुद जाकर देखने के लिए कहा। पवित्र व्यक्ति ने जाकर पहला दरवाज़ा खोला। वहाँ उसने एक बड़ी गोल मेज़ देखी जिसके चारों ओर लोग बैठे थे। मेज के बीच में स्वादिष्ट सूप का एक बड़ा बर्तन रखा था। वहाँ बैठे सभी लोगों के हाथों में बहुत लंबे चम्मच थे। मेज के बीच में स्वादिष्ट सूप का बर्तन तक पहुँचने के लिए चम्मच काफ़ी लंबे थे, लेकिन लंबे चम्मच के कारण भोजन से भरा चम्मच लोग मुंह में नहीं ला पा रहा। लंबे चम्मच की वजह से खाना ना खा पाने के कारण वे सभी दुबले पतले और बीमार लग रहे थे। वहाँ के लोग बहुत दुखी थे। वहाँ पीड़ित लोगों के दुखों को देखकर पवित्र व्यक्ति कांप उठे। वो उस कमरे से बाहर आ गया और दूसरे कमरे का दरवाज़ा खोला। दूसरा कमरा बिल्कुल पहले कमरे जैसे ही था। बड़ी गोल मेज और उसके बीच में एक स्वादिष्ट सूप का बर्तन। वहाँ बैठे सभी लोगों के हाथों में लंबे चम्मच था, लेकिन वहाँ के लोग स्वस्थ थे। वे एक दूसरे से बातें कर रहे थे और खाना खा रहे थे। पवित्र व्यक्ति ये देखकर प्रसन्न हुआ और उस कमरे से बाहर आ गया। फिर पवित्र व्यक्ति भगवान के पास आया और कहा, मुझे समझ नहीं आया कि दोनों कमरे एक ही जैसे हैं, फिर भी एक कमरा दुख से भरा है और दूसरे कमरा सुखों से भरा है। भगवान ने उसे समझाया, आपने देखा कि लंबे चम्मच दूसरे को खिलाने के लिए ठीक ठाक है, लेकिन खुद को खाने के लिए ठीक नहीं है। आप जिस कमरे में पहले गए थे वह नरक था। वहाँ के लोग लालची हैं और केवल अपने बारे में सोचते हैं, दूसरे की मदद नहीं करना चाहते हैं, जिसके कारण वे अपना पेट नहीं भर पा रहे हैं और दुख झेल रहे हैं। और दूसरा कमरा स्वर्ग था। ये उन लोगों से भरा है जो एक दूसरे की परवाह करते हैं और प्यार करते हैं, एक दूसरे को उन लंबे चम्मच से खिलाते हैं, जिससे वे स्वस्थ और सुखी रहते हैं। सीख, यदि हम एक दूसरे का समर्थन और देखभाल करते हैं तो हम अपने जीवन को स्वर्ग बना सकते हैं और सुखी से जी सकते हैं।